गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सभी लोग? गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज का जो टॉपिक है वो टेस्ट सीरीज से रिलेटेड है। <clears throat> हम लोगों ने आ, इस, इस टेस्ट से पहले यानी कि जो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च को जो टेस्ट हुआ था, आ, उस टेस्ट में सर्कुलर Dichroism से रिलेटेड हमने कुछ न्यूमेरिकल्स और कुछ कॉन्सेप्ट्स के बारे में जानकारी ली थी, कुछ कॉन्सेप्ट पूछे थे आपसे। काफ़ी फेवरेट टॉपिक है CSIR का सर्कुलर Dichroism <clears throat> और इसका जो बेसिक प्रिंसिपल है आप सभी को मालूम है कि वो डिपेंड करता है absorption of left handed component versus right handed component पे। ये सभी लोग जानते हैं, बहुत कॉमन सा कॉन्सेप्ट है, कई सारे यूट्यूब वीडियोस भी अवेलेबल है, अच्छे वीडियोस अवेलेबल है। गुड गुड इवनिंग महाश्वेता गुहा। तो मैं उन उस उन कॉन्सेप्ट को बहुत ज़्यादा डिटेल ना करके मैं हाँ yes CSIR yes hello hello hello, तो मैं उन कॉन्सेप्ट्स को, जो कॉन्सेप्ट है उन कॉन्सेप्ट को कई बार पढ़ा जा चुका है, कई बार डिलीवर भी किया जा चुका है, कई अच्छे अच्छे एडुकेटर्स हैं उन्होंने उसको डिलीवर भी किया। तो मैं उन कॉन्सेप्ट पे नहीं जाऊंगा अभी, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में उस कॉन्सेप्ट के कि बेसिक्स क्या हैं और, और वो किस तरीके से काम करते हैं, मैं थोड़ा सा एप्लीकेशन पार्ट पे जाऊंगा। I, I search many lectures and I find found it like जो कोरिलेशन है टेक्निक वर्सेस CSIR का जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो कोरिलेशन थोड़ा सा मिसिंग है कहीं। तो I want you people, good evening, I want you people to understand what is a correlation and what are the questions which are being um, asked in the CSIR exam with reference to CD और सर्कुलर Dichroism. Uh, यहाँ पर एक टेक्निक और भी है जो मैं आपसे उसके बारे में थोड़ा सा उसको हिंट के बारे में हिंट, हिंट के तरीके से डिस्कशन करूंगा। That will be your differential scanning calorimetry. Differential scanning calorimetry के बारे में किस तरीके से CD के सिग्नेचर्स और डिफरेंशियल स्कैनिंग कैलोरीमेट्री के सिग्नेचर्स आपस में एक दूसरे के साथ मैच करते हैं, किस तरीके से एक दूसरे को कंपनसेट करते हैं, मिलाते हैं, उनके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे आज, जो आज का जो ये जो लेक्चर है इसमें। <clears throat> जानने की जरूरत यहां पर यह है कि बेसिकली सर्कुलर Dichroism जो हम इस्तेमाल करते हैं वो हम किसी भी कंफर्मेटरी स्ट्रक्चर, कंफर्मेटरी स्ट्रक्चर जैसे हम सभी लोग जानते हैं कि हेलिक्स है, बीटा प्लीटेड शीट है, इवन रैंडम कॉइल्स है, उन रैंडम कॉइल के सिग्नेचर CD में कैसे आते हैं, मतलब ये जो चेन्स हैं, चाहे वो अल्फा हेलिकल चेन है, चाहे वो बीटा प्लीटेड शीट चेन है, या रैंडम कॉइल चेन है, इवन या पॉलीप्रोलिन हेलिक्स है या पॉलीग्लाइसिन हेलिक्स है, Yes, I, I'll try to do that, Malini Manisha. I'll try to do that. Thank you. Thank you. So, uh, I'll try to discuss. तो जो हम सीडी के बारे में बात कर रहे हैं तो सीडी के सिग्नेचर्स कैसे होते हैं? सिग्नेचर्स, सीडी के सिग्नेचर अगर आप अल्फा हेलिक्स का एक एक्वस सोल्यूशन, सोल्यूशन लें तो उसमें उसके अगर आप सर्कुलर डाइक्रोइज्म करें तो उसके सिग्नेचर्स क्या होंगे, वो सिग्नेचर्स क्यों आते हैं, ये, ये सारी की सारी चीजें हम <clears throat> thank you, thank you Prabhat ji. तो मैं, मैं चीज़ों को मैं डिटेल करता चल रहा हूँ संदीप, सभी लोग, आप सभी लोग मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे तो आप लोगों को कुछ नया मिलेगा, तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान से मेरे साथ एक बार देख लेंगे तो I hope कि आपका जो अगर एक क्वेश्चन अगर आ रहा होगा सीडी से तो वो एक क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। <clears throat> तो इसको थोड़ा समझने की कोशिश करें, मैं कहाँ से, अ, मैं कहाँ से उठाने की कोशिश कर रहा हूँ, किस जगह से इसको ले रहा हूँ, उठाने की बात कर रहा हूँ। तो जब आप प्रोटीन के स्ट्रक्चर्स देखते हैं तो प्रोटीन के जो स्पेसिफिक कंफर्मेशंस हैं, जो स्पेसिफिक शेप्स हैं, स्पेशली, स्पेशली हम सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स की बात कर रहे हैं। <coughs> तो अगर हम अल्फा हेलिक्स की बात करें तो आपको बहुत अच्छी तरह से आइडिया है कि हेलिकल स्ट्रक्चर कैसा है। तो हेलिकल स्ट्रक्चर के रामचंद्रन प्लॉट की वैल्यूज आप सभी को मालूम है कि क्लोज टू जीरो डिग्री होती है। क्लोज टू जीरो डिग्री का मतलब माइनस फोर्टी, माइनस फिफ्टी के आसपास होती है। राइट हैंडेड और लेफ्ट हैंडेड हेलिक्स पॉजिटिव और नेगेटिव में जाता है। तो ये सारी की सारी चीजें हम लोग बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, या नहीं भी जानते हैं तो पढ़ लेना बहुत आसान है, कुछ बहुत मुश्किल काम नहीं है। तो रामचंद्रन, रामचंद्रन प्लॉट से भी इसका एक अच्छा स्ट्रॉन्ग कनेक्ट बनता है अगर हम देखें बहुत ध्यान से। तो समझने की जरूरत यहां पर यह है कि जब भी हम सर्कुलर डाइक्रोइज्म की बात करते हैं तो सर्कुलर डाइक्रोइज्म में हम कंफर्मेशन देखते हैं कि जो हमारा प्रोटीन का स्ट्रक्चर है, स्पेशली सेकेंडरी स्ट्रक्चर जो है, वो किस कंफर्मेशन में एग्जिस्ट कर रहा है, मतलब उसका ओवरऑल शेप, उसका ओवरऑल कंफर्मेशन कैसा है, वो हम पीक्स के बेसिस पर, और पीक किसके बेसिस पर आती है, absorbance of left handed component और राइट हैंडेड कंपोनेंट के बेसिस पर आती हैं <clears throat> वर्सेस वेवलेंथ। मतलब ऑब्वियसली जब हम लाइट की बात करते हैं, जब हम एब्जॉर्बेंस की बात करते हैं, तो light is energy which is been absorbed by any secondary structure of protein. तो वहीं पर हम सब सर्कुलर डाइक्रोइज्म की बात जब हम कर रहे हैं तो सर्कुलर डाइक्रोइज्म में हम ये एक बहुत <clears throat> जो कॉमन सा ये जो स्ट्रक्चर जो आपके सामने आपकी, आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, गुड इवनिंग सभी लोगों को नमस्कार, जो आपके स्क्रीन पर ये जो स्ट्रक्चर, ये जो ग्राफ या जो सिग्नेचर्स ऑफ सीडी दिखाई दे रहा है, सिग्नेचर्स ऑफ सीडी में हमें कुछ एक बहुत सीधी सी बात समझ में आती है। बहुत ध्यान से अगर देखेंगे तो मजा आएगा, अच्छा लगेगा आप लोगों को, बहुत ध्यान से अगर देखें। और मैं थोड़ा सा इसमें से एडवांस पोर्शन में भी जाऊंगा, जो एडवांस पोर्शन नॉर्मली मिस हो जाता है। जैसे कि हमारे पास यहां पर अल्फा हेलिक्स की अगर हम बात करें तो अल्फा हेलिक्स में हमारे पास जो मोलर इक्लिप्टिसिटी, यानी कि difference in the molar eclipticity, difference in the molar eclipticity का मतलब right handed light, left handed right, left handed light component versus right handed light component का जो डिफरेंस है, वो वेवलेंथ के कंपैरिजन में 190 नैनोमीटर पर हमें ये पॉजिटिव मिल रहा है, मतलब यहां पर लेफ्ट हैंडेड जो है it is greater than right handed, है ना। तो जो लेफ्ट हैंडेड कंपोनेंट है it is dominating at lower wavelength. और अगर हम इसी, इसी लाइन को फॉलो करें, इसी अगर हम स्पेक्ट्रा को फॉलो करें तो हमें दो पीक्स मिलती हैं 210 और 220 पर। नॉर्मली हम 220 की जो पीक है उस 220 की पीक को हम सिग्नेचर पीक मानते हैं, और ये सिग्नेचर पीक हमारे लिए अल्फा हेलिक्स के लिए, हम अल्फा हेलिक्स की बात कर रहे हैं, तो अल्फा हेलिक्स में यहां पर जो, अ, राइट हैंडेड कंपोनेंट है it is overshadowing the left handed component. बहुत जिनको नहीं समझ में आ रहा है वो लोग कुछ बेसिक लेक्चर्स अवेलेबल हैं, मैं उन लेक्चर्स पे अभी नहीं जाना चाहता, वो फिर कभी डिस्कशन, डिस्कशन में आएंगे कि किस तरीके से इक्लिप्टिसिटी बनती है, किस तरीके से जो एब्जॉर्बेंस है वो थीटा से रिलेटेड है, थीटा किस तरीके से मोलर इक्लिप्टिसिटी से रिलेटेड 39.7 समथिंग से जीरो से डिवाइड करके हम थीटा निकाल सकते हैं, जो मोलर इक्लिप्टिसिटी एंगल है प्लस जो बियर लैम्बर्ट्स लॉ है, वो सारे के सारी चीजें इसमें इंक्लूडेड है। मैं उन्हीं चीजों पर डिस्कशन अभी आज मैं फिलहाल उन चीजों पर डिस्कशन नहीं करने जा रहा, मैं सिर्फ यहां पर कुछ एक बेसिक सी चीज बताने जा रहा हूं। जैसे कि आप इस चार्ट, इस, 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 इस पूरे चार्ट को अगर आप बहुत ध्यान से देखें, बहुत ध्यान से समझने की अगर आप कोशिश करें, तो आप ये पाएंगे कि जैसे जैसे आप अल्फा हेलिक्स से एक्सटेंडेड स्ट्रक्चर की तरफ जा रहे हैं, एक्सटेंडेड स्ट्रक्चर का मतलब क्या? Alpha helical basically a circular structure हम मान सकते हैं। Beta pleated sheet is relatively a straight structure while the random coil is also a more or less straight structure. तो आप यहां पर एक बात देखेंगे, जो मोलर इक्लिप्टिसिटी है वो हायर वेवलेंथ पर क्लोज टू जीरो पहुंच रही है। मतलब क्या हुआ? डिफरेंस इन मोलर इक्लिप्टिसिटी और difference in delta E is reaching to zero. इसका मतलब ये हुआ जो लेफ्ट हैंडेड कंपोनेंट है और जो राइट हैंडेड कंपोनेंट है वो इक्वल टू जीरो हो रहा है, मतलब दोनों का कंट्रीब्यूशन बराबर बराबर आ रहा है। मतलब लेफ्ट हैंडेड कंपोनेंट का absorption versus right handed component का जो एब्जॉर्प्शन है वो बराबर है, बराबर। लोअर वेवलेंथ पर लेफ्ट हैंडेड एब्जॉर्प्शन ज्यादा मिलेगा और हायर वेवलेंथ पर, थोड़ा सा हायर वेवलेंथ पर राइट हैंडेड एब्जॉर्प्शन ज्यादा मिलेगा। अब इन्हीं चीजों को थोड़ा सा और डिटेल का अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। जब आप प्रोटीन को डीनेचुरेट करते हैं तो प्रोटीन का जो सबसे, जिसे बोलते हैं ना बहुत सेंसिटिव वाला जो स्ट्रक्चर है दैट इज अल्फा हेलिकल, और अल्फा हेलिक्स का सीडी स्पेक्ट्रा सबसे प्रोमिनेंट, सबसे बढ़िया मिलता है। मतलब कहने का सेंस ये है, अगर आप इस स्पेक्ट्रा को देखें तो एक पॉजिटिव पीक यहां, एक नेगेटिव पीक यहां, एक नेगेटिव पीक यहां पर मिल रही है। और जो difference in the molar eclipticities value है, they are very much high, means they are very much away from the zero. मतलब इसका मतलब समझने की जरूरत यहां पर यह है कि अल्फा हेलिक्स बहुत सिग्निफिकेंटली सीडी स्पेक्ट्रा में डिपिक्ट होती है, अपने सिग्नेचर्स को देती है। वहीं पर बीटा कंफर्मेशंस भी सीडी स्पेक्ट्रा में डिटेक्ट होते हैं, लेकिन उनकी जो वैल्यूज हैं वो क्लोज टू जीरो श्रिंक करती चली जाती हैं, और वैसे ही रैंडम कॉइल में भी होता है। तो जब हम इन इनको कंपेयर करने की कोशिश करते हैं तो मोलर इक्लिप्टिसिटी में जो डिफरेंस है वो सबसे ज्यादा डिफरेंस हमें अल्फा हेलिक्स में मिलता है। ये पॉइंट समझने की जरूरत है, बराबर। ये क्यों डिफरेंस सबसे ज्यादा मिलता है? क्योंकि alpha helix right handed component और लेफ्ट हैंडेड कंपोनेंट को सेपरेटली रिकॉग्नाइज करते हैं लोअर वेवलेंथ पर और थोड़ी सी हायर वेवलेंथ पर। मतलब अगर वेवलेंथ कम रखेंगे, एनर्जी ज्यादा रखेंगे, तो left handed component will go for more absorption than the right handed component. जैसे 190 नैनोमीटर और 220 नैनोमीटर में वेवलेंथ 220 ज्यादा है, मतलब एनर्जी कम है, तो एनर्जी कम है तो right handed component will be more dominating. समझने की जरूरत है, बहुत आसानी से समझिए, बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, बहुत ध्यान से देखने की कोशिश करिए। तो अगर हम बहुत ध्यान से केवल एक वेवलेंथ पॉइंट उठाएं, केवल एक, बहुत ध्यान से देखिएगा, केवल एक वेवलेंथ पॉइंट उठाएं, एक वेवलेंथ पॉइंट उठाने, उठाने का मतलब क्या हुआ कि अगर हम 190 नैनोमीटर लोएस्ट वेवलेंथ अगर हम देखें, गुड इवनिंग आप सभी लोगों को, अगर हम केवल एक वेवलेंथ देखें दैट इज 190 नैनोमीटर, मैं हट जा रहा हूं, मैं हट जा रहा हूं, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं, मैं 190 नैनोमीटर की तरफ अगर मैं देखूं तो 190 नैनोमीटर पर बहुत ध्यान से देखें, positive molar eclipticity will be for alpha helix, then for beta sheet, and the negative molar eclipticity will be found for random coil, will be found for random coil. समझने की कोशिश करिए। वहीं पर 220 नैनोमीटर पर यही प्रोसेस जो है वो अपोजिट हो जाता है। अपोजिट होने का मतलब क्या, सबसे नेगेटिव मोलर इक्लिप्टिसिटी, इलिप्टिसिटी आपको अल्फा हेलिक्स की मिलेगी, फिर बीटा शीट की मिलेगी और फिर रैंडम कॉइल की मिलेगी। ये क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली भी पूछा जा सकता है, इसको समझने की जरूरत है, बिल्कुल इसको समझने की जरूरत है। तो नॉर्मली जब भी हम सीडी स्पेक्ट्रा की बात करते हैं तो हम सबसे पहले वेवलेंथ को फिक्स कर लेते हैं, किसी एक पर्टिकुलर वेवलेंथ पर देखने की कोशिश करते हैं। तो चाहे आप 190 नैनोमीटर ले लीजिए, तो कॉपी उठाइए और सीडी स्पेक्ट्रा का एक आप, एक आप छोटा सा कॉन्सेप्ट हमेशा याद, याद रखिएगा। कॉन्सेप्ट ये है कि जब भी सीडी स्पेक्ट्रा की लाइन आप देखेंगे, वेरिएशन इन मोलर इलिप्टिसिटी आप देखेंगे, Then you have to make constant what? Wavelength. आप वेवलेंथ को कांस्टेंट कर दीजिए and look at the variations of every structure with respect to their molar eclipticity. मेरी बात समझने की कोशिश करिएगा। Means, means what, what you, what I mean, mean if I look at the molar change in molar eclipticity for the different, different structures at the given wavelength 220, then we find this is a, this line and the most negative molar ellipticity, most negative molar ellipticity found for helix, then for beta conformation, and then for random coil, then for random coil. तो अब ये क्यों आ रहा है, इसको जानने के लिए तुम्हें थोड़ा सा बेसिक्स की तरफ जाना पड़ेगा। बेसिक्स मैं आज डिस्कशन नहीं कर रहा हूं, फिर भी समझने की जरूरत है कि right handed component is more dominating at the higher wavelength. That is why the helix is giving more negative value for the, uh, at, at 220 nanometer. Helix is giving more negative value for the molar eclipticity at 220 nanometer. अब ये बात सभी को समझ में आ रही है कि हाँ भाई ठीक है, 220 नैनोमीटर पर जो हेलिक्स है वो सबसे नेगेटिव वैल्यू देता है मोलर इक्लिप्टिसिटी की, फिर बीटा प्लीटेड शीट देता है और फिर रैंडम कॉइल देता है। तो अब अगर हम इसी को CSIR के पॉइंट से जोड़ने की कोशिश करें, मेरी बात सब लोग बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, मेरा पर्सपेक्टिव CSIR है अभी फिलहाल के लिए, इस लेक्चर का जो पर्सपेक्टिव है, आप CSIR में इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे हैंडल करेंगे। तो अब अगर आप इसी एक अल्फा हेलिक्स को लीजिए और उसको टेम्परेचर देकर उसको बीटा प्लीटेड शीट और फिर रैंडम कॉइल में अगर आप कन्वर्ट कर रहे हैं, मतलब आप डीनेचुरेशन कर रहे हैं। मेरी बात समझने की कोशिश करिएगा, मतलब अगर आप टेम्परेचर दे रहे हैं अल्फा हेलिक्स को, मतलब एक एक्वस सॉल्यूशन में आप अल्फा हेलिक्स रख रहे हैं और उसको हीटिंग के थ्रू, हीटिंग के प्रोसेस के through, if you are denaturating it, then it is assumed that alpha helix will finally be converted into the extended structure. So if you take up a, a solution in which a stable alpha helix is poured or <clears throat> given and you start raising the temperature, then what happens? This alpha helix will lose its secondary conformation first in beta pleated sheets, because beta pleated sheet is also some kind of extended structure, as you know the protein chemistry.
And then beta pleated sheet probably will convert in the random coil at much higher temperature. My point is clear? So now if you want to recognize this change, whether the alpha helix is converting into the beta pleated sheet or the random coil on the giving temperature, on rising temperature, then you what you have to do, you have to go for the CD spectroscopy or circular dichroism spectroscopy. So in that circular dichroism, you will find some signatures at given wavelength. What is given wavelength? You have to look at 220 or 222, sometime 222, sometime it is also given at 230, sometime it is also given at 210, so depending on the nature. So if you are taking, if you are analyzing the change in structure, change in structural configuration at given wavelength, then you will find by raising temperature, you will find the change in molar ellipticity. That is a soul of this lecture. Means if you are raising the temperature of the solution, then your alpha helix will first give highestly negative molar eclipticity value, say minus 15, I have as I, as I have circled, and, and then after raising the temperature, थोड़ा सा temperature और बढ़ाया, then your molar eclipticity value will move close to zero, and then furthermore it will raise to positive values. मतलब अगर हमारा solution में alpha helix है, then it will give yes, तो नहीं डायरेक्ट नहीं, धीरे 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 कन्वर्ट होगा प्रशांत जी, धीरे धीरे कन्वर्ट होगा। अभी हम उस क्वेश्चन पे आएंगे। से आपके पास टेम्परेचर पच्चीस, पचास डिग्री है, पचास डिग्री पर आपने अल्फा हेलिक्स को देखा और आपको मोलर एक्लिप्टिसिटी से minus fifteen thousand degree per centimetre per mole, degree centimetre square per mole मिला। फिर उसके बाद आपने टेम्परेचर को 60 डिग्री कर दिया, तो immediately some part of helix will be converted into beta pleated sheet. What do you mean by the beta pleated sheet? The extended chain, not exactly the structure. So beta conformation is one kind of extended chain. That's what its Ramachandran plot value is close to 180 degree, close to 180 degree, mind my words. So what happens once you start raising the temperature of the aqueous solution, the beta uh, alpha helix start converting, the part of the beta alpha helix start converting into the beta pleated sheet and then into the random coil, resulting its molar eclipticity move from negative zone to negative zone to uh, you can say, you can say Prashant ji, you can say molar eclipticity directly proportional to temperature. It raises from negative to negative to positive, negative to positive. Alpha helix has signature in the 222. याद रखना प्रशांत, इसमें याद रखने की बात यह है, you have to make the constant wavelength. You have to always take the reference of the wavelength. I am talking about the reference wavelength, that is 222 nanometer or 220 nanometer.
My mind my words, always always 222 nanometers, हमेशा वेवलेंथ पे ध्यान दो। अगर वो 190 की बात करेगा तो 190 पर यही वेवलेंथ, यही मोलर इक्लिप्टिसिटी पॉजिटिव मिलने लगेगी। याद रखना, अगर 190 नैनोमीटर वेवलेंथ लोगे तो यही जस्ट चीजें अपोजिट हो जाएँगी, और यही 220 पर लोगे तो यही वैल्यूज तुम्हें नेगेटिव में जस्ट अपोजिट फैशन में तुम्हें मिलने लगेंगी। मेरी बात समझ पे आ रही है सभी लोगों को? मेरी बात सभी लोगों को समझ में आ रही है? मेरी बात पकड़ पा रहे हैं? कोई डाउट तो नहीं है? क्लियर हो रहा है? तो मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर आप <clears throat> मेरी बात समझिए, अगर आप सोल्यूशन को जिसमें अल्फा हेलिक्स है उसको अगर आप हीट करते हैं, देन मे, मेरे वर्ड्स पे ध्यान दीजिएगा, मेरे वर्ड्स पे ध्यान दीजिएगा, this deconvolution, deconvolution will take place. What do you mean by the deconvolution? This is convolution, this is deconvolution. Means जो डेप्थ है उसका शैलो हो जाना, जो गहराई है, जैसे तालाब को धीरे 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 भरते चले जाइए ना, जैसे होता है ना कि तालाब को भरते चले गए तो वो डीकॉन्वोल्यूशन कहलाया है ना। तो जब आप टेम्परेचर रेज करेंगे तो 222 नैनोमीटर पर आपको डीकॉन्वोल्यूशन मिलेगा। ध्यान रखिएगा ये पॉइंट, ये पॉइंट याद रखिएगा। मतलब CD spectra will undergo to the deconvolution, means straightening of the peak or negative peak will found, and it will be called as deconvolution of CD spectra. बराबर, माइंड माय वर्ड्स, मैं अभी बिल्कुल बेसिक्स पे नहीं जा रहा हूं, मैं absorption, Beer Lambert's law, molar eclipticity, theta, epsilon, उनकी वैल्यूज पे नहीं जा रहा हूं, मैं सिर्फ सिर्फ कॉन्सेप्ट की बात कर रहा हूं, मैं सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट बताने की कोशिश कर रहा हूं कि हाँ किस तरीके से क्वेश्चन को समझिएगा। बराबर, बिल्कुल बिल्कुल क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिए, क्वेश्चन आपसे क्या पूछना चाह रहा है। तो जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो रिलेशन होगा। रिलेशन क्या होगा? एक तरफ स्पेक्ट्रा होगा, एक तरफ कोई प्रोसेस ऑफ डीनेचुरेशन चल रहा होगा। प्रोसेस ऑफ डीनेचुरेशन में आपको यह समझने की जरूरत है, जब आप डीनेचुरेशन करेंगे तो 222 नैनोमीटर की सिग्नेचर स्पेक्ट्रा डीकॉन्वोल्यूशन में जाएगी, मतलब जो, जो पीक है, जो नेगेटिव पीक है, जो टर्फ पीक है, it will be straighten up. ये स्ट्रेटन अप करेगी, ये ऊपर की तरफ मूव करेगी। क्यों मूव करेगी? इसलिए मूव करेगी कि अगर ऊपर की तरफ पीक मिल रही है तो left handed component is dominating over the right handed component. अगर नेगेटिव पीक मिल रही है means right handed component is dominating over the left handed component.
But if the deconvolution is taking place, means a helical structure is going to be extended. In that case, the absorption of the left-handed component of the light will be equal to the right-handed component of the light. Mind my words, write it down in your notebooks, it will help you a lot. मतलब जब हम यहां पर डेल्टा एप्सिलॉन की बात करते हैं, डेल्टा एप्सिलॉन का मतलब change in molar eclipticity, if it is going close to zero means E1 minus E2 is zero, means पहले कोई एप्सिलॉन रहा होगा, पहले कोई मोलर इक्लिप्टिसिटी रही होगी, बाद की मोलर इक्लिप्टिसिटी के बीच की, यानी जो एब्जॉर्प्शन है उन दोनों के बीच का एब्जॉर्प्शन के बीच का जो डिफरेंस है वो जीरो हो रहा है, और वो अगर जीरो हो रहा है इसका मतलब ये हुआ कि दोनों ही कंपोनेंट, लेफ्ट हैंडेड कंपोनेंट, जैसे सभी को मालूम है कि हम जब सीडी करते हैं तो सर्कुलरली पोलराइज्ड लाइट का इस्तेमाल करते हैं और उसमें जो एसिमेट्रिक कार्बन है, कायरल कार्बन है, वो उन लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं। तो जब दोनों एब्जॉर्प्शन इक्वल होने लगे तब समझ लेना चाहिए कि चेन जो है वो बहुत फ्लैटन अप है, चेन बहुत एक्सटेंडेड है, और अगर चेन हेलिकल है then it will have a, uh, negative peak in the 220 and the positive peak in on a 190, means lower wavelength positive peak, higher wavelength negative peak. Got my point? Got my point? So this is very very important point. तो that is important कि आप सीडी किस रेफरेंस में पढ़ रहे हैं, केवल स्ट्रक्चर देखने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको किसी भी प्रोटीन के स्ट्रक्चर में अगर 222 नैनोमीटर पे ये पीक मिल रही तो आप ये समझ लीजिएगा उसमें रैंडम कॉइल ज्यादा है। अगर नीचे वाली पीक मिल रही, बीच में इन दोनों पीक के बीच में पीक मिल रही, इसका मतलब बीटा प्लीटेड शीट ज्यादा, जैसे कि इम्यूनोग्लोबुलिन के देख लीजिए। तो और अगर बहुत नीचे पीक मिल रही, जितना नीचे पीक मिलेगी आप ये समझ लीजिएगा उसमें अल्फा हेलिक्स का कंटेंट उतना ही ज्यादा है। मैं फिर से कह रहा हूं, you have to take a reference of a particular wavelength. Particular wavelength हमेशा याद रखना कि वेवलेंथ आप कौन से इस्तेमाल कर रहे हैं। Normally 220 nanometre is a signature point where the spectra is observed, where the convolution and the deconvolution is observed. तो मैं एक यहां पर एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट तुम लोगों को बताना चाह रहा हूं, बहुत ध्यान से देख लो। अगर ये लाइन है, ये लाइन है और ये लाइन है, तो अगर आप डाउन साइड मूव कर रहे हैं, ध्यान दीजिए, और 222 नैनोमीटर पे मूव कर रहे हैं, मतलब आप कॉन्वोल्यूशन कर रहे हैं, मतलब आप प्रोटीन सॉल्यूशन को कूल कर रहे हैं, मतलब आप रैंडम कॉइल से बीटा प्लीटेड शीट और हेलिक्स, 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 हाँ डीएनए भी करते हैं, बिल्कुल करते हैं, कोई भी, कोई भी इस, जो कंफर्मेशन है उसको करते हैं, पॉलीप्रोलिन हेलिक्स करते हैं, आपको पॉलीग्लाइसिन हेलिक्स करते हैं, इवन जितने भी सिस एंड ट्रांस मॉलिक्यूल्स हैं उनको भी हम एनालाइज करते हैं। तो कोई भी जो कंफर्मेशन है जिसमें भी लेफ्ट हैंडेड लाइट और राइट हैंडेड लाइट एब्जॉर्ब हो रही होगी उनको हम सीडी स्पेक्ट्रा से एनालाइज कर सकते हैं। बट हमारा जो पॉइंट ऑफ कंसर्न है वो अभी alpha helix, beta pleated sheet और रैंडम कॉइल्स है। बराबर स्वरूप भाई? स्वरूप भाई मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात आपको क्लियर हो रही है? तो कहने का मतलब यहां पर बहुत सिंपल सा है कि जब भी आप यहां पर कूलिंग करेंगे तो random coil will be converted into beta pleated sheet then helix, and the phenomena will know and will be known as convolution, will be known as convolution, convolution कहलाएगा। और जब आप हीटिंग करेंगे then it will move, move top up. जैसे Ecology में बॉटम डाउन और टॉप अप इफेक्ट पढ़ा होगा ना, तो जब आप हीटिंग करेंगे तो alpha helix will convert into the beta pleated sheet and beta pleated sheet will convert into the random coil. So this will be the deconvolution. Cooling means convolution and heating means deconvolution. Copy पर नोट कर लेना, क्वेश्चन मिल जाएगा, बहुत आराम से क्वेश्चन मिलेगा, जल्दबाजी नहीं करना। बिल्कुल मेरी बात समझ में आ गई? Uh, did I, uh, did I con-, convey my point clearly? कोई डाउट तो नहीं है आप लोगों को? मैंने अपना पॉइंट सही तरीके से क्लियर किया, कन्वे किया या नहीं कन्वे किया, मुझे बताएं, थोड़ा सा मैसेज करके मुझे बताइए। Yes, <clears throat> yes, more negatively if than the beta and the random coil. Very nice, very nice. Yes, that is a takeaway, that is a right takeaway, uh, heavy driver. Yes, that is a right takeaway, that is a right takeaway. You, you got it right, you got it right, you got it right, buddy. Yes, yes, yes. Anybody else? I mean, number of people are uh, number of number of number of people are number of people are watching. They can, uh, they can give me a hint. They, they, they got, they got it. Understand? They got it. Please, please let me know. Please let me know. Okay. So which, which I mean, which is a reference point for to ob-, observe any CD spectra? You have to take the reference for any web wavelength. So like, like wavelength, wavelength, wavelength क्या? Wavelength में कौन सी wavelength? दो signature wavelength लेंगे, या तो 190 लेंगे, normally 222 exam में पूछे जाते हैं, 220 पर लिया जाता है. So you people have to take care of the 222 nanometer all the time. So what we have, what we are looking at, <clears throat> what we are looking at, we are looking at the another one. So I'm just moving on another question. So look at this. So this is a question. So this is a question. So I'm talking about that this is a question and the, that has been asked in the previous year examination. So what is that? The 26, uh, residue peptide composed of alanine leucine shows circle dichroism. Spectra characteristic of alpha helix at 50 degrees centigrade in a 5 millimole phosphate buffer at pH 7.4. When the peptide solution is cooled gradually. What I taught, what I gave you.
Now, now when the peptide solution is cooled gradually to the 25 degree centigrade. Now your solution was at 50 degree centigrade. Now you cooled it for 25 degree centigrade. What will happen? That is a convolution will happen or deconvolution will happen. What, what will happen? Convolution will happen. What will happen? What will happen? What will happen? Convolution or deconvolution will happen when the peptides, when the peptides, when the peptides, when the peptides, when the peptide solution is cooled gradually to the 25 degree centigrade, the CD spectra are recorded at the different temperature. Yes, convolution will, convolution and helical content, helical content will, will increase. Helical content will increase. See, spectra will be convoluted, spectra will be convoluted and helical content will increase. Helical content will increase. Very, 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 very important. So if you reverse this process, then what will happen? If you reverse this process, or if, if you reverse this process, then the deconvolution will take place and alpha helix will decrease. Alpha helix will decrease. Means if you are taking the solution at 25 degree centigrade and you are increasing the temperature, raising the temperature till 50 degree centigrade, then your alpha helix content will decrease and the deconvolution will take place. Am I clear? Am I clear? Am I clear? So the question must be clear to you all. Yes. Yes. De no, no, ha, yes. Deconvolution means alpha helix is decreasing at high temperature. Deconvolution, you can write it down on your notebook. Like deconvolution, deconvolution means, deconvolution means high temperature means uh, less of alpha helix, less of alpha helix. Is it clear? Is this clear? Is this clear? Am I clear? Am I clear? Am I clear? Okay. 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 I'll come, I'll come on this, this lecture later on, later on conditions. So now, so, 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 so I will, I will talk this, this, uh, I mean, what I have skipped this, this lecture, I will take up another one. So this is a, another question. This is a, another question. Now look at this question. At 25 degrees centigrade, theta at 222, you can see the question. You can see the question. Can you see the questions, everyone? So at 25 degrees centigrade, the value of theta at 222 means you have observed theta at 2222 nanometer. The mean residual ellipticity at 222 nanometers were minus 33,000 minus 3,000 degree centimeter per mole for a peptide existing in alpha helix and the beta, beta pleated sheet conformation.
If a polypeptide undergoes to two state heating induced alpha helix transition, so you can easily understand the CD spectra observes the helix coil transition. ये भी कॉपी पर नोट कर लीजिए। CD spectra observes, CD spectra observes helix coil transition, helix coil transition. CD spectra observes helix coil transition. Is it clear? So question कितने लोगों को नहीं दिख रहा है, जरा मैसेज करके मुझे बताइए कि हाँ सर क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, मुझे बताइए कितने लोग ऐसे हैं जिनको क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, मुझे मैसेज करके बताइए, मुझे मैसेज करके बताइए, मुझे मैसेज करके बताइए कि हाँ सर नहीं दिख रहा है क्वेश्चन, वो नहीं दिख रहा है, बताइए। हाँ सर क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, मुझे बताइए, मुझे बताएँ, मुझे बताएँ, क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, सभी को दिख रहा है, हम्म, सभी को दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, क्वेश्चन विजिबल है या नहीं है? या it's clearly visible. Okay, very nice. So what it is asking, it is क्या कह क्या रहा है, अब इसको समझने की जरूरत है, बहुत ध्यान से समझिए। कह रहा है 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर, 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर, यस 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर 222 नैनोमीटर पर जब किसी प्रोटीन स्पेक्ट्रा को लिया गया तो अल्फा हेलिक्स की वैल्यू आई माइनस थर्टी थ्री थाउजेंड। बहुत ध्यान से देखिए। और बीटा प्लीटेड शीट का जो 222 पर मोलर इक्लिप्टिसिटी का जो वैल्यू आया है वो आया है माइनस थ्री थाउजेंड। तो आप ये क्या कर रहे हैं, अल्फा हेलिक्स से बीटा प्लीटेड शीट में कन्वर्ट कर रहे हैं, मतलब beta pleated sheet is a one kind of, it is random coil और extended structure. So you are, you are observing, you are analysing two state heat transition process. मतलब आप प्रोटीन सोल्यूशन को हीट कर रहे हैं, उसके अल्फा हेलिक्स को आप बीटा प्लीटेड शीट में कन्वर्ट कर रहे हैं या रैंडम कॉइल में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो अब आपसे ये पूछ रहा है कि अगर थीटा की वैल्यू 222 नैनोमीटर पर माइनस फिफ्टीन थाउजेंड डिग्री सेंटीमीटर पर डेसीमोल अगर हो तो इस, इस थीटा पर, इस, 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 अम, वैल्यू पर कितना अल्फा हेलिक्स बचा होगा। बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिए। अगर हम यहाँ पे एक छोटा सा कंसिडरेशन लेके चलें, आप सभी लोग मेरे साथ अगर देख रहे हैं, बहुत ध्यान से इस क्वेश्चन को समझें। बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम हुआ है, इस क्वेश्चन में हमेशा ही प्रॉब्लम हुआ है। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिए। अगर हम हेलिक्स, अल्फा हेलिक्स ले रहे हैं और उस अल्फा हेलिक्स को मान लीजिए से 100% अल्फा हेलिक्स है और उसका मोलर इक्लिप्टिसिटी थीटा 222, यानी कि आपके, 222 नैनोमीटर पर, 222 नैनोमीटर्स पर उसकी जो थीटा की वैल्यू है it is minus thirty three thousand. और जब आपने इस अल्फा हेलिक्स को डीनेचुरेट कर दिया तो यही थीटा की वैल्यू 222 नैनोमीटर पर आपके पास आ गई minus three thousand, minus three thousand आपके पास ये वैल्यू आ गई। मतलब आपके पास अब यहां पर इस, इस वैल्यू पर थीटा पर बिल्कुल 0% अल्फा हेलिक्स है। लेकिन पूछ क्या रहा है? पूछ ये रहा है कि अगर थीटा की वैल्यू माइनस फिफ्टीन थाउजेंड हो तो उस पर, उस पर अल्फा हेलिक्स कितना मिलेगा, ये क्वेश्चन है। मतलब आपने जब इनिशियली देखा, आपने जब 100% अल्फा हेलिक्स था तब आपका उसका जो थीटा था, मोलर इलिप्टिसिटी थी, वो माइनस थर्टी थ्री थाउजेंड थी। और जब आपने उसको कंप्लीटली डीनेचर कर दिया तो उसकी molar ellipticity minus three thousand आई। तो अब ये वो पूछ रहा है कि टॉप और बॉटम की वैल्यू आपको दे दी गई 100% पर माइनस थर्टी थ्री थाउजेंड है, 0% अगर अल्फा हेलिक्स है then it is zero minus three thousand. तो इन बिटवीन अगर कहीं माइनस फिफ्टीन थाउजेंड थीटा की वैल्यू हो तो उस पर्टिकुलर सेकेंडरी स्ट्रक्चर में कितना परसेंट अल्फा हेलिक्स है। मेरी बात फिर से समझने की कोशिश करिए, मैं जो बताने की आपसे कोशिश कर रहा हूं ध्यान से देखिए, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। मैं देखिए इधर आप जैसे ये आपका अल्फा हेलिक्स है, आपने इसको डीनेचर करके एक्सटेंडेड में कन्वर्ट कर दिया, बहुत ध्यान से देखिए, आपने इसमें कन्वर्ट कर दिया और जब आपने इसमें कन्वर्ट कर दिया यहां पर थीटा, थीटा किस पर, किस वेवलेंथ पर थीटा आप देख रहे हैं, मोलर इलिप्टिसिटी किस वेवलेंथ पर देख रहे हैं, 222 नैनोमीटर पर। इस पर थीटा की वैल्यू आई minus thirty three thousand, minus thirty three thousand value थी। और जब आपने कंप्लीटली डीनेचुरेट कर दिया 60 डिग्री सेंटीग्रेड पर, तब यहां पर थीटा की वैल्यू माइनस थ्री थाउजेंड मिली। कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करिए। तो अब अगर हम किसी इन बिटवीन पॉइंट पर माइनस फिफ्टीन थाउजेंड थीटा ले लें तो हीट कॉइल ट्रांजिशन में, अल्फा हेलिक्स कॉइल ट्रांजिशन में, हेलिक्स कॉइल ट्रांजिशन में अगर ये वैल्यू हमारे पास है तो यहां पर कितना परसेंट अल्फा हेलिक्स होगा? मेरी बात समझने की कोशिश करिए। माइनस फिफ्टीन थाउजेंड पर, मतलब यहां पर हंड्रेड परसेंट अल्फा हेलिक्स है, यहां पर जीरो परसेंट अल्फा हेलिक्स है, हंड्रेड परसेंट डीनेचुरेट हो गया, तो माइनस फिफ्टीन थाउजेंड थीटा की अगर वैल्यू है टू ट्वेंटी टू नैनोमीटर पर, तो अब ये इस, इस, इस मोलर इक्लिप्टिसिटी पर आपकी हेलिक्स वैल्यू कितनी होगी, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। मेरी बात समझ में, क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? पहले मुझे बताइए क्वेश्चन समझ में आया या नहीं आया? बराबर, मतलब ये हो गया थीटा ऑफ नेटिव, मतलब नेटिव स्ट्रक्चर का थीटा, ये हो गया थीटा ऑफ डीनेचर्ड, और आपसे जिस पर पूछा जा रहा है वो है थीटा ऑब्जर्व्ड। याद रखिएगा, आपसे पूछा जा रहा है थीटा ऑब्जर्व्ड। तो मैं बगैर किसी आपको इधर उधर घुमाए हुए मैं आपको सीधे सीधे ले जाना चाहता हूं फॉर्मूले पर। फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला आपको जो यहां पर अप्लाई करना है, percentage helix at any given theta is equal to theta observed minus theta denatured divided by theta native minus theta denatured. Note कर लीजिए, ये फॉर्मूला नोट कर लीजिए। मैं बिल्कुल आप लोगों को किसी भी यूनिटरी मेथड में नहीं ले जा रहा हूं, बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, theta observed minus theta denatured divided by theta native minus theta denatured. बस आपको इतना करना है। अगर आपने ये फॉर्मूला लगा दिया तो आपका आंसर आ जाएगा। तो what is theta D, what is theta observe, यानी जिस थीटा पे आपको परसेंटेज हेलिक्स पता करना है, तो what is, what is that value, minus fifteen thousand, minus fifteen thousand minus minus what is that, minus three thousand, denatured is minus three thousand divided by, divided by theta native कितना है, minus thirty three thousand divided by minus minus theta denatured minus three thousand. अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए और आंसर फाइंड आउट कर लीजिए। मतलब क्या हुआ कि आपको ऑब्जर्व थीटा ऑब्जर्व दे दिया जाएगा, उस पर आपसे परसेंटेज हेलिक्स पूछ लिया जाएगा कि इस थीटा ऑब्जर्व्ड वैल्यू पर कितना परसेंट हेलिक्स अवेलेबल है, कितना परसेंट हेलिक्स रहेगा, बाकी बचा हुआ रैंडम कॉइल में या बीटा प्लीटेड शीट में कन्वर्ट हो जाएगा। कॉन्सेप्ट समझ में आया? कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है? मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात समझ में आ रही है? आ रही है? यस यस, पहले यूट्यूब में पढ़ाया था। ओ yes, thank you, thank you. नहीं, अभी पहले भी पढ़ाया था, लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं, अभी अभी दूसरे तरीके से समझ लीजिए, क्वेश्चन के फॉर्म में समझ लीजिए। यस, तो अभी आप लोगों को क्लियर हो गया कि किस तरीके से सीडी स्पेक्ट्रा को प्रोटीन डीनेचुरेशन से, प्रोटीन डीनेचुरेशन की एक इक्वेशन और भी है, that is a want of equation, किसी दिन बताएंगे, वो भी पढ़ाएंगे वांट ऑफ इक्वेशन में किस तरीके से हम, अ, प्रोटीन डीनेचुरेशन को निकालते हैं। अब ये अगर समझ में आ गया तो फॉर्मूला क्या है, बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, थीटा ऑब्जर्व, जिसपे थी आपको परसेंटेज हेलिक्स पूछना है, परसेंटेज हेलिक्स पूछा हुआ है, theta observe minus theta denatured minus divided by theta native minus theta observed. Is it clear? बहुत सिंपल सा है, कोई कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं लगानी है। मैं शायद पहली बार आप लोगों को फॉर्मूला रटवा रहा हूं, लेकिन रटवाने की जरूरत यह है कि वो मैं अगर आपसे पूछूंगा तो बहुत सारी चीजें और इधर उधर भी निकल जाएंगी, तो कोई फायदा नहीं है। तो मैं सिर्फ इतना पूछ कहना चाह रहा हूं कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ ना। तो सर्कुलर डाइक्रोइज्म में आप बेसिकली क्या ऑब्जर्व करते हैं, तो अगर जिन लोगों ने मेरी बात सुनी है, जो लोग मेरी बात पकड़ पा रहे हैं, वो लोग मुझे बताएं।
What you actually observe by using circular dichroism, क्या आप ऑब्जर्व करते हैं? बेसिकली क्या ऑब्जर्व करते हैं आप? प्रोटीन के स्ट्रक्चर को ऑब्जर्व करते हैं, प्रोटीन के डीनेचुरेशन को ऑब्जर्व करते हैं और डीनेचुरेशन के दौरान होने वाले चेंजेस को ऑब्जर्व करते हैं। कब प्रोटीन डीनेचुरेट होगी तो उसका spectra at given wavelength, at given, uh, wavelength किस तरीके से वो चेंज हो रहा है। Not tertiary structure, basically Sonali Vedika, it is a secondary structure, structural transition. That is why helix coil transition is observed by using, observed by using your CD spectra at the different wavelength. What is the difference between the XRD and the CD spectra? XRD is a complete electron density map. ये उसी तरीके की चीज है कि अगर हम आपको, अगर हम आपकी उंगलियों के, अगर हम उंगलियों का एक्सरे लें तो आपको कंप्लीट स्ट्रक्चर मिल जाता है, और सीडी स्पेक्ट्रा में केवल आपको एक, एक आइडिया मिलता है। सीडी स्पेक्ट्रा से केवल आप एक प्रोटीन स्ट्रक्चर के बारे में आइडिया लेते हैं। सुनिएगा, सीडी स्पेक्ट्रा में आप प्रोटीन स्ट्रक्चर के बारे में केवल वेवलेंथ की एब्जॉर्बेंस के बेसिस पे आइडिया लेते हैं कि हाँ ये ऐसा हो रहा होगा, लेकिन एक्सरे डिफ्रैक्शन में आप पूरा जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मैप है उस इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मैप को ग्रुप्स के बेसिस पे एनालाइज करते हैं। इसीलिए XRD is more efficient technique than the CDORD। ये भी पॉइंट याद रखने, then the CD ORD नहीं। तो circular dichroism gives a, gives an idea on the basis of signature of the absorption, while XRD, your X-ray diffraction of the crystal protein, लेकिन उसमें क्रिस्टल बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, ये सिंपल एक्वस सॉल्यूशन में कर दिया जाता है। तो convenience of doing or, uh, using technique is more easy than the CD spectra is using. CD technique is more easy to use, but X-ray diffraction gives more detailed map of the protein. Is it clear? Is it clear? अब यहीं पर एक बड़ी अच्छी टेक्निक और आती है, ध्यान रखिएगा बच्चे थोड़ा सा ध्यान नहीं देते हैं। एक टेक्निक है DSC, differential scanning calorimetry. Differential scanning calorimetry में भी आप प्रोटीन डीनेचुरेशन को देखते हैं। तो जब आप डिफरेंशियल स्कैनिंग कैलोरीमेट्री देखते हैं, डिफरेंशियल कैलोरी स्कैनिंग कैलोरीमेट्री का मतलब क्या हुआ कि जैसे जैसे आप प्रोटीन सॉल्यूशन को हीट प्रोवाइड करेंगे वैसे वैसे उनके वीक बॉन्ड्स टूटना शुरू होंगे। सबसे पहले वेंडर वॉल टूटेंगे, फिर हाइड्रोजन बॉन्ड टूटेंगे और सबसे लास्ट में आयनिक इंटरेक्शंस टूटेंगे, क्योंकि among the weak bond they are the most strong strong bond, लेकिन उनका नंबर कम होता है, वो बहुत ज्यादा, अ, इन्वॉल्व नहीं होते। लेकिन अगर हम डीएससी यानी डिफरेंशियल स्कैनिंग कैलोरीमेट्री, प्रभात देख लीजिएगा बार बार रिवाइज करके देख लीजिएगा। जब आप डिफरेंशियल स्कैनिंग कैलोरीमीट्री देखते हैं तो चेंज इन एंथैल्पी और चेंज इन हीट कैपेसिटी देखते हैं। What do you mean by the heat capacity? इसको सिंपल सा समझिए, बॉन्ड तोड़ने के लिए दी गई एनर्जी को आप हीट कैपेसिटी समझ सकते हैं। मैं उस पर डिटेल में नहीं जा रहा। तो यहां पर आप समझने की जरूरत है, यहां पर मैं एक आपको बस केवल एक हिंट देना चाह रहा हूं, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिए कि हीट कैपेसिटी बढ़ने का मतलब, अगर जैसे जैसे डीएससी के स्पेक्ट्रा में हीट कैपेसिटी बढ़ रही है मतलब हीट एब्जॉर्प्शन बढ़ रहा है, और हीट एब्जॉर्प्शन एक टाइम तक बढ़ता है फिर उसके बाद कांस्टेंट हो जाता है। इसका मतलब जितने बॉन्ड्स है वो टूट गए, जितने बॉन्ड जिन्होंने हाई एनर्जी बॉन्ड्स है उन्होंने हीट एब्जॉर्ब करी वो टूट गए। तो जैसे जैसे हीट कैपेसिटी बढ़ती है मतलब हीट का एब्जॉर्बेंस बढ़ता है, वैसे वैसे ही डीकॉन्वोल्यूशन भी होता है। मतलब एक एट अ टाइम अगर आप दोनों टेक्निक को पैरेलली रन करें, बहुत ध्यान से समझिए, यानी कि एक तरफ आप डीएससी रन करें और एक तरफ आप सीडी रन करें, दोनों पैरेलली मूव करती हैं, मतलब दोनों के सिग्नेचर सेम साइड में मिलते हैं। मतलब एक तरफ आपकी हीट कैपेसिटी इंक्रीज हो रही होगी और एक तरफ आपकी 220 या 230 नैनोमीटर पर आपकी जो मोलर एलिप्टिसिटी है वो टुवर्ड जीरो मूव कर रही होगी। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। किसी दिन बैठेंगे तो वहां पर डीएससी डिफरेंशियल कैलोरी स्कैनिंग कैलोरीमीट्री के बारे में भी बताएंगे। ये क्वेश्चन भी हमने टेस्ट सीरीज में दिया था, तो जो लोग टेस्ट सीरीज वाले हैं उनको समझ में आ गया होगा कि जब, जब हम टेस्ट में जब क्वेश्चन पूछते हैं ना तो उनके पीछे का एक लॉजिक है। तो दोनों टेक्निक पैरेलली मूव करती है। इस क्वेश्चन को पूछने का लॉजिक सिर्फ इतना ही था कि आप दोनों टेक्निक कौन से, differential scanning calorimetry and, and your circular dichroism, अगर दोनों टेक्निक को एक साथ इस्तेमाल करें प्रोटीन पर तो प्रोटीन जब डीनेचुरेट हो रही होगी तो हीट कैपेसिटी भी बढ़ रही होगी प्रोटीन डीनेचुरेशन पॉइंट पर, और जो इलिप्टिसिटी है मोलर इलिप्टिसिटी एट 220 नैनोमीटर पर भी क्लोज टू जीरो या क्लोज टू पॉजिटिव बढ़ रही होगी। तो ये था बेसिक सीडी का, सर्कुलर डाइकोरिज्म का। तो आपको ये बात याद रखनी पड़ेगी कि ये इस तरीके से दोनों ही चीजें मूव करती हैं। तो सर्कुलर डाइकोरिज्म हो गया, डिफरेंशियल स्कैनिंग कैलोरीमेट्री हो गया, थर्मोग्रेविमेट्रिक एनालिसिस हो गया, एक्सरे डिफ्रैक्शन हो गया, एनएमआर हो गया। इनको आप हमेशा किस रेस्पेक्ट में पढ़ेंगे? चेंज इन प्रोटीन स्ट्रक्चर के रेस्पेक्ट में जब आप पढ़ेंगे तो CSIR के क्वेश्चन लगाने में आपको आसानी होगी, बहुत ज्यादा आसानी होगी। तो आप कोई भी टेक्निक पढ़िए उसका एप्लीकेशन पार्ट को दिमाग में जरूर रखिए कि why I am studying this technique, whether you are using studying CD or you are using X-ray or studying X-ray or NMR or ESR, whatever the technique you are studying, Just keep in mind why I am studying this, because we just wanted to observe some kind of change or any kind of change that is happening within the protein structure by changing the optimal conditions or the environmental condition or the aqueous solution conditions. So that would be much better for you to understand the techniques. So I hope आप लोग टेस्ट सीरीज को एंजॉय कर रहे होंगे। टेस्ट सीरीज के बारे में यस यस, किस स्ट्रक्चर की, जो जितना स्टबर्न स्ट्रक्चर होगा उसको डिसॉल्व करने के लिए उतनी ही ज्यादा हीट कैपेसिटी जरूरत पड़ेगी, इतना याद रखो प्रशांत। जो जितना मजबूत होगा उसका हीट कैपेसिटी एब्जॉर्बेंस यानी एब्जॉर्बेंस ऑफ हीट उतना ही ज्यादा होगा। हीट कैपेसिटी का मतलब यह हुआ, this is the temperature needed to raise the temperature, raise, raise the temperature of the solution by 1 degree. Heat required to increase the temperature by 1 degree, by 1 degree of a solution, standard solution. कोई भी आप सोल्यूशन ले लीजिए, उसके टेम्परेचर को 1 डिग्री बढ़ाने के लिए जितनी हीट की जरूरत पड़ेगी वो सोल्यूशन की हीट कैपेसिटी कैलकुलेट कंसिडर की जाती है। इसको इस तरीके से याद रखेंगे। मेरी बात समझ रहे हैं? तो आप सभी लोग टेस्ट सीरीज को एंजॉय कर रहे होंगे, अच्छी तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे होपफुली। हाँ, डीएनए का ग्राफ कैसा होगा? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, डीएनए का ग्राफ जैसा ज-, जितना ज्यादा सर्कुलर स्ट्रक्चर होगा उसका ग्राफ भी ऐसा ही होगा। देखो इधर ऐसा ही होगा बिल्कुल। किसी दिन, किसी दिन, हाँ हाँ हाँ, हाँ, yes yes yes, CD NMR will plot go for parallel for the secondary structure, very nice, बिल्कुल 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 सही जा रहे हैं, सही जा रहे हैं। कभी बैठेंगे तो बताएंगे हैवी ड्राइवर। अबे नाम बदल लो यार, थोड़ा सा नाम अच्छा कर लो तो बोलने में भी अच्छा लगता है। पता नहीं मैं, मुझे समझ में नहीं आता मैं किससे बात कर रहा हूँ, कितना हैवी ड्राइवर है यार, कौन सी गाड़ी चलाते हो भाई तुम। ठीक है चलो खैर कोई बात नहीं। God bless you all. Test series को एंजॉय करिए, टेस्ट सीरीज करते रहिए, कोई टेस्ट मिस मत करिए, हम आपके साथ में हैं। बिल्कुल इसी तरीके से छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट के साथ टेस्ट सीरीज को, टेस्ट सीरीज को डिस्कशन करते रहेंगे। देख लीजिए, कोशिश ये करिए जिन लोगों को टेस्ट सीरीज पसंद आ रही है वो लोग तारीफ कर दें, जिनको नहीं पसंद आ रही है वो लोग अपने नेगेटिव, अपने स-, हाँ, अ, पोस्ट, अ, नहीं देखिए वो टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल है, वैष्णवी जी वो टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल है, आप वहां से ले सकती हैं, टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल है। अ, नहीं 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 नहीं, नहीं ऐसा नहीं है प्रशांत जी, ऐसा नहीं है। ओके चलिए चलिए चलिए, तो, अ, फिर कभी बैठेंगे। शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखिएगा, ध्यान रखिएगा।